Hi guys welcome to my YouTube channel. मैं आज आपको Dsp की कलेक्शन दिखाने जा रहा हूँ, जिसमें से मेरा एक है नाइन टू डबल ज़ीरो। ये इसका मतलब बोर्ड है, ये इसका पैनल है जिसे हम रक्स भी कहते हैं, ये रिमोट है, ठीक है। और ये एक और Dsp है नाइन टू डबल ज़ीरो, और ये मैंने रिफर्बिश्ड किया है थोड़ा सा। देखो आप रिफर्बिश्ड इतने अच्छे से करा है कि आप बता भी नहीं सकते, ठीक है। ये भी अनरिपेयर्ड बोर्ड है, ये भी आपको दिखा दूंगा। ये गैरेज एरिया है, ये भी बानवे सौ है, ये भी गैरेज एरिया है, ये P-800 है, ये इसका यूनिट है P-800 का। सो, अगर आपको थोड़ा सा एलेबोरेट कर देता हूँ, ये है थर्टी वन बैंड। इसमें क्या है, स्टेडियम और कंसर्ट दो मोड है और उसमें लेवल अप डाउन हो सकते हैं, ठीक है। ये इसका यूनिट है जो फार अवे यूनिट कहते हैं, इसको अलग लगा सकते हैं। ये इसका आपका Dsp है, ये पाँच सौ नंबर है, वो भी पाँच सौ नंबर है। इसमें इसमें फ़र्क है थोड़ा बहुत, ठीक है, वो मैं आपको ऑन कॉल बता दूँगा क्या फ़र्क है। तो लेने से पहले मुझे कॉल करना, तो फिर मैं आपको बता दूँगा छिहत्तर सौ बानवे सौ में क्या फ़र्क है। और ये नाइन टू डबल ज़ीरो, ये नाइन टू डबल ज़ीरो, ये नाइन टू डबल ज़ीरो आपका एक और। सो, इसके एक मतलब माध्यम से, मीडियम से एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आजकल बानवे सौ का प्राइस अननेसेसरी फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड कर रखा है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। एक सराउंड की चिप है बस, और कुछ नहीं। उस चिप के लिए आप इतना हाइक मत करो, क्योंकि एक इनकी भी लाइफ है, एक लाइफ ख़राब होने के बाद ही ठीक नहीं होते। किसी की चिप किसी में, किसी की चिप ये चल रहा है। अगर आप ऐसी रेट बढ़ाते रहोगे ना अननेसेसरी, जिसके पास ये महंगा जाएगा उसका ख़राब हो जाएगा। अगर ये रेट कम रहेगा तो जिसके बाद एक बार ख़राब भी होगा तो उसके चांसेस बढ़ जाएंगे ठीक करवाने के। अभी सपोज़ आपने इसको सिक्सटी थाउजेंड का कर दिया तो रिपेयरिंग कॉस्ट टेन परसेंट अगर लगाओ तो सिक्स थाउजेंड की हो गई। अगर यही फोर्टी थाउजेंड का तो रिपेयरिंग कॉस्ट भी फोर थाउजेंड की हो जाएगी। तो मैं सबसे रिक्वेस्ट ये करूँगा कि मैंने ही Dsp को इंट्रोड्यूस किया था INDIA के अंदर। आप मेरी वीडियोस जाके देखोगे, मेरा चैनल है पायनियर कार ऑडियो के नाम से, मैं ही एक बंदा था जिसने इंट्रोड्यूस किया। इंपोर्ट लोग भी करते थे बट लोगों को पता नहीं था। जितना मैंने अवेयरनेस मैंने करी है। तो मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर हाँ अच्छी बात है, Dsp अच्छा है ये, मैं ये नहीं कह रहा, बट इतना अच्छा नहीं है कि आप इसको इतना ओवर प्राइस कर दो और एक बूम बना दो। सो, आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप जो है इसको एक नॉमिनल इकोनॉमिकल प्राइस पे रखने की कोशिश करें, सेलर और बायर दोनों ही, क्योंकि आप इसको ज़्यादा करोगे ना इसका रिपेयरिंग कॉस्ट बढ़ जाएगा एंड इन दी एंड ये डेड ही हो जाएगा फिर।